हम अब इस सुंसान आइलन पर फस चुके हैं जो की समधर के पीचों पीच है और हम अगले साथ दिनों तक यही पर फसे रहेंगे और वो जो नाव जा रही है वो हमारा यहां से निकलने का इकलादा रास्ता थी हम ऐसे क्यों करते रहते हैं? मुझे लगा मज़ा आएगा इतने खुबसूरत होने के बाबजूल लोग यहां पिछले 250 सालों से टिक नहीं पाए लेकिन अगले साथ दिनों तक हम वही करने की कोशिश करने वाले हैं और अंधेरा होने से पहले हमारे पास चार घंटे हैं यहां बहुत गर्मी है रहने के लिए कोई जगा बनानी होगी हम यहीं पर क्यांप क्यों नहीं लगा लेते हैं यह जगा अच्छे लग रही है तो चलो शुरू करते हैं हम तीनों जाकर लकडिया लेकर आएंगे और तुम दोनों क्यांप लगाएंगे हम अब भी यहां पर क्यों खड़ें और इसी बीच नोलन और मैक एक फार पिट बना रहे थे मेरे इसाब से तो यह काफी अच्छा बनाया है ना इसमें भी आग नहीं लगी है यह बस आग लगाने के जगा है और शॉन ने हमारे कैम के लिए फ्रेम बनाना शुरू कर दिया क्या तुम्हें यकीन है यह हम पर नहीं गिरेगा लग रहे है जैसे शॉन हमारे डाड है ऐसा कह सकते हो और थोड़ा और सामानी कठा करते करते हमें आसपास को जानवर भी दिखाई दिये वाव इन चिकन्स को तो देखो एए रुको इस तरह भागो मत और हमें जल्ड ही पता चल गया कि यह चिकन्स हम से इतना डर क्यूर थे एए तुम क्या कर रहे हो रुको ये क्या है ये एक चाकू है क्या तुम उन चिकन्स को मारने वाले थे प्लीज मुझे चिकन खाने दो हम चिकन्स को नहीं मारेंगे जिमी तुमने कल राट डिना में क्या खाया था मत पूछो हमने अपना पहला दिन कैंप बनाने में बिताया जो कि काफी आसान था अब मैं आपको यहां का टूर दूँगा यह रही आग जहां हम खाना बनाने बाले हैं अब यहां हो और हम यहां पर सोने बाले हैं इसे के साथ टूर खातन हम अपने साथ एक सबाइवल क्रेट लाए हैं जिसमें है खाना, पानी और सबसे इंपोर्टन चीज एक फ्लेर किसी को चोट लगी तो और जब तक सूरज ढ़ला, हमने लगभग सारा काम निपटा लिया था सिर्फ एक चीज को छोड़कर रुको, रुको, संस्क्रीन फ्लेमेबल हो गिया ना पहला दिन खत्म हो गया है और मुझे अभी से संबर्न हो रहा है अभीत करता हूँ कि आज मुझे अच्छी नीद आएगी बस आज बारिष ना हो कल हमें एक बड़ा कैम बनाना होगा और हमसे मेरा मतलब है डैड हमारे लिए एक बड़ा कैम बनाएंगे हाँ, हाँ, ठीक जी में तुम मॉम जैसे हो, शान डैड अब मैं चला सोने, अगले दिन मिलेंगे मेंद की पहली रात के दौरान हम खूब करवटे बदल रहे थे और हम से मेरा मतलब है मैं तो अच्छी बात ये है कि हम अगले दिने से ठीक करेंगे दूसरे दिन का मेन अबजेक्टिव सिंपल है हमें बनाना है एक बड़ा रेन प्रूफ शेल्टर बैटने के लिए एक नरम सीट ताकि मेरा पिछवाडा ना दुखे और एक बहतर फार फेट मेरा पिछवाडा भी दुख रहा है हम कुछ लंबी और मजबूत लकडिया ढूण रहे हैं जिन्हें हम कैम की ऊपर लगा सके ताकि बारिश होने पर पानी ऊपर ना जमा होकर इस तरह से नीचे बह जाए और जब तक हम नए कैम के लिए सामान जुटाने में बिजी थे मैक और नोलन बिजी थे सीट्स धूड़ने में तुमने वो देखा? हाँ वो औरंज चीज क्या है? हम इसे एक बांसे सीट बना सकते हैं डूड ये एक बुई है? यहां एक नेट भी है हम इस नेट से मुल्गियां पकड़ सकते हैं ये कीड़े कहां से आगे? भागो, जान बचाओ जिमी, हमें एक गुई मिली है, ये मुलाइम गद्दा बनेगी तुमने ये चुराया है? नई क्या इसने ये चुराया है? इसे समंदर हमारे पास लाया है तो ये चोरी नहीं हुई? ये बढ़िया, मुझे ये चलेगा और बाकी दिन मैं चैनल और शॉन कैप को अपग्रीड कर रहे थे बहुत अच्छे, बहुत अच्छे यहां भी धूप आ रही है, शाद इसलिए क्योंकि सूरज नीचे है करीब 90% यहां पर छाओ ही रहेगी मैक और नोलन नारियल तोड रहे थे ठेक है, संबल कर चाकू बहुत बढ़ा है क्या बात है यह तो बढ़िया है और अफकोर्स चिकन पकड़नी की कोशिश कर रहे थे एए, चिकन्स, भागो, भागो यह तुम चा कर रहे हो? मैंने उनकी जान बचाई दूसरा दिन खत्म होने वाला है तो तुम सब को कैसा लग रहा है? मैं ठक गया हूँ, लेकिन मजा आ रहा है नोलन? बहुती बढ़िया शायद हम इस बात से सहमत होंगे कि हम उम्मीद से बहतर कर रहे हैं लेकिन हम यह नहीं जानते थे कि इस रात हमारी हालत बच से बत्तर होने वाली थी मगर अभी के लिए अगर आप सोच रहे हैं कि हम समंदर में क्यूं है तो चैनलर को देखो क्योंकि यहां हम ऐसे ही नहा सकते हैं बाकी पानी खाना बनाने में और लिए पेशन से ना मरने में काम आएगा जानते हो मैंने यहां क्या नोटिस किया क्या नोटिस किया हमारे पास दस पानी के काटन्स थे और अब सिर्फ छे बचे हैं आज दूसरा दिन है जानता हूँ यहां पर सबसे मैच्योर होने के नाते मैं कहूंगा कि यहां सभी को पानी थोड़ा सा संभल कर इस्तमाल करना होगा हाँ सही का रुको तुमने भी क्या का शौन थोड़ा ध्यान दिया करो ठीक है सॉरी काफी रात हो गई है सोने चलते हैं अगर आपने इसे नहीं पहचाना तो यह भी मैक है जो यह वाली और यह वाली वीडियो में हारा था यानि इसने इस चैनल पर पिछले दो महीनों में करीब वन पॉइंट फाइव मिलियन डॉलर्स हा रहे है यार ऐसा इंट्रोड़क्शन कौन देता है हाला कि हमने अपना कैंप अपग्रेड किया था दूसरी रात पहली रात से भी ज्यादा बेकार थी हम नहीं जानते थे लेकिन यह आईलेंट कीडे मकोडों से भारा पड़ा है जो रात भर हमें काट कर परिशान कर रहे थे और पता नहीं क्यों लेकिन चैनलर और मुझे सबसे ज्यादा परिशानी हुई मुझे कल रात बिलकुल नीन नहीं आई शायद यह मेरी अब तक की सबसे बेकार रात थी देखो सिर्फ मेरे हाथ पर कितने काटने के निशान है देख रहे हो? और जब तक हम अपनी नीन्द पूरी करने की कोशिश में थे आप समझी सकते हैं कि बाकी तीनों बिना किसी देख रहे कि क्या कर रहे होंगे चलो मुर्गयां पकड़े नहीं, चलो मचली पकड़े तो कल वहाँ इस बीच के उस कोने में मुझे और नोलन को एक नेट मिला आज हम बनाने जा रहे हैं मुर्गयों के लिए जाल प्लैन ये है कि हम यहाँ एक बड़ा नेट बिचाएंगे उसे उपर रसी से बांधेंगे अब फिर बूम, फंस गई मुर्गे चलो चलो अब अगर मैं जाग रहा होता तो ऐसा कभी नहीं होने देता लेकिन ये देखते हुए कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मानों में मरने वाला हूँ बॉइस के मन में जो आ रहा था वो कर रहे थे नेट बहुत मजबूत है, क्या ये लो हो गया इन्होंने करीब 30 मिनिट नेट को परफेक स्क्वेर में काटने में लगा दिये फिर इन्होंने रसी को पेड की डाली के उपर फेका नेट को चारो कोनों से बांधा और ये तयार हो गया ये तयार है, ये काफी अच्छा है फिर जाल के उपर चारा रखने के बाद वक्त आ गया था चिकन पकड़ने का ये क्या है? मुर्गियों को पकड़ने वाला जाल मुझे वो रसी दिखाओगे? सॉरी नहीं दिखा सकता तो इतने वक्त से तुम सब यही कर रहे थे? हाँ मुझे लगा तुम लोग कोई धंका काम कर रहे होंगे सच कहूं तो मुझे बस ये सब वक्त की बरबादी लगी क्योंकि इनके अगले तीन घंटे सिर्फ और सिर्फ इंतजार करने में बीते लेकिन पता नहीं क्यों मैक हार मानने को तयार ही नहीं था और आखिर कार थोड़ा और इंतजार करने के बाद मैक ये क्या है? मैने पुरके पकड़ ले ओ ये चिकन तो काफी शान्त है हाँ ये हमारा नया ब्रायन है उस राफ्ट वाले पंच्छी की आदमे पता है तुमने इसके साथ इतना अच्छा बरताब किया है और जब तक हमने ब्रायन को पकड़ कर वापस आजाद किया यहां का तापान काफी गिर चुका था जिससे हम सबको इतनी ताकत मिल चुकी थी कि हम एक एडवेंचर पर चा सके मेरे पीछे वो आइलेंड देख रहे हो हम वहाँ पर जाने वाले हैं मैक चलो चले मैं जानता हूँ आप क्या सोच रहे होंगे इतने अच्छे आइलेंड को छोड़कर हम समंदर के बीच एक चक्टान पर क्यूँ जा रहे हैं और सच कहूं तो मुझे इसका जवाब नहीं बता इस सबका कोई मतलब नहीं है मुझे लगता है हम ये सर्फ बोर होनी की वज़े से कर रहे हैं हम पानी और अपनी उर्जा क्यों बरबाद कर रहे हैं मैक तुम क्या कर रहे हो यहाँ नीचे कितनी सारी मचलिया है सच में? हाँ यहाँ एक स्टिंग रहे है और हम यहाँ पर है जड़ा देखो तो दोनों तरफ पानी कैसे टकरा रहा है यह चट्टाने बहुत भिसलन भरी है हम उपर जा रहे है ओ गाश ओ यह तो कमाल का है वाग क्या नजारा है हमने गर दिखाया पता नहीं यह क्यों किया परकर दिखाया अब नीचे कैसे उतरेंगे और वापस आईलेंड पर कैसे जाएंगे जल्दी नीचे उतरना है तो कूद जाओ मैंनी कूदने वाला सूरज धलने के कुछ गंटों पहले यह बारिश की बूदने थी हमने नोटिस किया कि एक आंधी हमारी ओर बढ़ रही थी हम आईलेंड पर पहुच गए पोरकास देंगा कि आज बारिश नहीं होगी लेकिन सामने विशाल बादल है तो हमें तयार होना होगा चलो बारिश को फिक्स करो और सूरज के ढलने के बाद हम अपने नए और बहतर कैप में बैठे और बारिश के खत्म होने का इंतजार किया और सबसे बुरी बात यह है कि यहां कुछ भी हो सकता है यहां इतना अंधेरा है कि हम यह भी नहीं देख सकते कि बारिश कितनी करीब है लेकिन हमारा नसीब बहुत अच्छा निकला तूफान हमारे आइलेंड के बगल से निकल गया लेकिन मैं इतना कहूंगा कि आगे इस वीडियो में हमारा नसीब इतना अच्छा नहीं होगा पारिश हो रही है मैं बस घर जाना चाहता हूं फिर से कोशश करता हूं ऐसा लग रहा ये मंडे का असर है आइलेंड पर चार दिन बिताने के बाद हमारा सुभा का रूटीन कुछ ऐसा हो चुका था पहले हम उटकर शिकायत करते हैं कि हमारी नीन कितनी बुरी थी मुझे रात को बिलकुल भी नीन नहीं आई और फिर हम बाथरूम जाते हैं कभी-कभी साथ में तुम लोगों के साथ सुसु करने में डर लग रहा है और फिर एक बार और इंस्टेंट फूड खाएंगे हम सब इंस्टेंट फूड खाकर तंग आचुके हैं तो मान लो कि हमारे पास एक उपाय है ठीक है मेरा साथ सिर्फ यहीं तक था मज़े करना यह सब बस पुछ मचलियों के लिए आपको मचली ढूणने के लिए बहुत बहुत दूर जाना होगा मचलियां इस हलके नीले पानी में नहीं रहेंगी वो वहाँ उस गहरे नीले पानी में होगी तो या तो यह एक बहुत अच्छा इडिया है या फिर बहुत बुरा चाथ बहुत बुरा प्लान थोड़ा खतरनाग था लेकिन काफी सिंपल भी मैक एक इंसानी मोटर बोट के रूप में काम करेगा और शौन और नोलन को समुद्र के गहराई तक खीच कर लेकर जाएगा और क्योंकि शौन सवाइवल में हम सब का डाड है वो उन मचलियों को पकड़ कर हमारे खानी के लिए वापस आइलिंट पर ले आएगा रसी को पकड़ा है ना? और मैं लगभग पात सो फीट की रसी भी लाया हूँ जिससे वो बंधे हैं तो अगर उन्हें मदब चाहिए होगी तो हम उन्हें खीच लेंगे है ना चैनला? हाँ क्या रसी और बची है? हाँ काफी रसी बची है मैक तुम ठीक हो? हाँ? वो उस आंधी को देखो क्या वो आंधी है? दोस्तों में जल्दी करना होगा वो बारिश है? हाँ बारिश है मुझे लग रहे है कि ये रसी कहीं से तूट चुकी है जानते हो म क्या कर सकते हैं? मशली पकड़ सकते हैं वो अब भी पानी में है गाइस रसी खुल गई है तुम्हें मचली दिखाई दे रही है? मुझे कुछ नहीं दिख रहा है अभी तक तो नहीं मारे पास रसी है हेई ओव ओव क्या कर रहे हो? हेई मचली मिल गई पकड़े रोखो पकड़े रोखो ये पकड़े रोखो और दो घंटी की महनत के बाद जिसमें 200 मचलियों जितनी कैलरीज खर्च हुई होगी उन्होंने पकड़ी सिल्फ एक ही मचली इसे खा सकता ना? हाँ, बिल्कुल ये किसी सूपर मार्केट से लाई हुई मचली की तरह है तुम जानते हो ना सूपर मार्केट में मचलिया कहां से आती है कहां से? समुद्र से और हाला कि ये समुद्र से मिली हुई मचली काफी अच्छी थी वक्त आ गया था कि हम कुछ धंका खाए स्मोर्स सबसे पहले अपनी छडी से बैक्टीरिया को जला कर मारो होने लगे हैं गबराओमध हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं स्टॉक्स वापस भरने की आपको पता चलेगा कि स्मोर्स को फीस्टिबल्स बार्ज के साथ ठाने में कितना मज़ा आता है हमारी किसमत तो देखो जैसे ही हम सोने गई बारिश शुरू हो गई ऐसा क्यों है कि सर्वाइवल वीडियो बनाते वक्त बारिश ट्रिफ कभी होती है जब हम सोने की कोशिश कर रहे हूं मैं कहूंगा हमारा चौथा दिन पूरी तरह सफल रहा हाँ हाँ सही का हमने चिकन पकड़ी और मैंने मच ले बस और तीन दिन की बेवकूफी मैं अभी अभी उठाओं पता नहीं कौन सा दिन है आज दिन है पांच वार यह मैं कहने वाला था हमने इस आइलेंट को इसलिए चुना क्योंकि यहां पर बहुत सारे पुराने घर या खंडर है आप इन्हें जो चाहे बुला सकते हैं और हाला कि वो इस पहाड के ऊपर है मैं कहता हूँ कि आज हमें वही एक्स्प्लोर करने चाहिए मैं तयार हूँ और मैंने और जब सब खंडरों को देखने के लिए तयार हैं मैं चाहता था कि ट्रेकिंग शुरू करने से पहले हमारा पेट खाली ना हो और जब हम अपना इंस्टेंट फूर खा रहे थे नोलन को बीच पर कुछ बहुत ही लजीज दिखाई दिया वो देखो वहाँ पर क्या है वो वो एक बक्री है मैक ये वो हमारा खाना था अर मैक से एक और जानवर को बचाने के बाद वक्त आ' गया था खंडरो को देखने का ठीक है चलक़ उचले बाणी लगबबाख खत्म हो चुका है मुझे चाहिए बापस आने तक मैं इने नारियल पानी से भरने की कोशिश करता हूँ चलो चलते रहो मैं बस आ ही रहा हूँ ये लोग ये नहीं जानते कि मैंने पहार की चोटी पर इनके लिए एक सप्राइज रखा है आपको जल्दी पता चल जाएगा तुम्हारा इस तरह कैमेरे से केले में बात करना थोड़ा अजीब लग रहा है हाँ ठीक उसी तरह जैसे तुमने वन पॉइंट फाइव मिलियन डॉलर्स खोई अरे हाँ मेरे पीछे आओ गैंग जीमी मुझे तुपर भुरोसा है एक सेकंड के लिए लगा यही वो पहार है लेकिन अब तक हमने पहार चड़ना शुरू भी नहीं किया है और जब तक हम ये पहार चड़ रहे हैं मैं बॉइस को वेस्टन यूनियन के बार में बताता हूँ वेस्टन यूनियन की मदद से आप कहीं भी रहकर अपने परिवार और दोस्तों को पैसे भेज सकते हैं हम उपर जा रहे हैं तुम अपना बताते रहो जिम रुको मेरे लिए हम वहाँ उपर तक जा रहे हैं वेस्टन यूनियन का एक फ्री वेबसाइट और अप भी है जो सिंपल और सिक्यूर है तो मेरी दादी भी इस्तमाल कर पाएगी तुम्हारी दादी भी मैउग मैने वेस्टन यूनियन का इस्तमाल करके उस आद्मी को पैसे देने में संभल कर चलो मुझे एक सेकंड दो वेस्टन यूनियन जिस बोट की मदद से हम इस आइलेंट पर आये थे हमने उसके पैसे भी वेस्टन यूनियन की मदद से दिये क्योंकि ये दस साल से चल रहा है मैं जानता हूँ मेरे पैसे पहुच गए भले ही मैं यूएस में रहता हूँ देखो हम अपने बीच से कितनी दूर आ गए है वो देखो क्या वो एक रिंबो है वहाँ रिंबो है मजारा है मुझे तुम लोगों को निराश नहीं करना लेकिन वो बारिश के बादल है वो बड़ा बादल वो दू हो तो हाथ हिलाओ वो वेव कर रहा है क्या इस रास्ते से वापस आने पर अंधिर होगा हम देखेंगे कैसे उसके बारे में बाद में सोचेंगे अगर कोई यहां से फिसला तो बहुत बुरा होगा तुम ठीक हो मैं जिन्दा हूँ आपको वो दिख रहा है बॉइस, कमाँ यहां पर आजाओ फंडर में स्वागत है यह तो वागई कूल है यहां पर एक येलो बॉक्स के उपड़ा है अच्छा हूँ तुमने पूछ लिया मैंने कुछ लोगों को वेस्टन यूनियन के जरिए ताकि वो इसे यहां लाए सच में? नोलन, तुमारे बाग में क्रोबार है क्या लगता है इसमें क्या होगा? पीजा? तुम चानते थे हमारा पानी खत्म हो जाएगा तो तुम इसमें एक्स्ट्रा पानी लाएग और इसे खोलते-खोलते बेसें यूनियन आपको डाउनलोड या उस पर साइन अप करने का इससे अच्छा वक नहीं हो सकता आपका पहला ट्रांजक्शन है फ्री बेसेंट्रा खाना और पानी भर सकता था लेकिन मैं उससे भी वहतर चीज लाया हो मैक, क्या ऐसे देख कर तुम्हें कुछ याद आ रहा है इसमें तुमने आट लाग डॉलर्स हा रहे थे इस तस्वीर में तुमने साथ लाग डॉलर्स हा रहे थे ब्रो, क्यूँ? ये सब लूप रहे हो तुम देखना एक सेकंड चिंता मत करो अगर तुम हमारा लास्ट वीडियो देखो तुम कमेंट्स बोल रहे थे मैक को वापस लाओ, वापस लाओ मुझे तुम जीतो के? मुझे एक और मौका मिला मौके से ज्यादा इंपॉर्टेंट यहां कुछ खंडर है तो चलो चाकर देखते है एक और मौका मिल गया फिर से आपको निराश नहीं करूँगा यह इमारत लगभग सौ साल पुरानी है क्या सौ साल पहले इसे बनाने वाले ने सोचा होगा कि कुछ यूच्यूबर्स इसे देखने के लिए आएंगे वोओ यह तो डरावना है वहाँ उपर एक कैक्टस क्यो है क्या कैक्टस वहाँ उपर चड़ कर पहुचा या फिर किसी ने उसे वहाँ पर लगाया है कैक्टस उपर कैसे चड़ पाएगा जिमी उसके पास टांगी नहीं है चलो अब दूसरी तरफ जाकर देखते हैं महाँ पर कुछ और खंडर है ये कितना अधभुत है ज़रा देखो ये पेड कैसे इन पत्थरों के चारों और लिप्टा है क्या गैंक को यहाँ पर मज़ा आ रहा है क्योंकि मुझे तीसरा मौका मिला? हाँ बहुत ज़ादा ठीक है खेर इसे छोड़ो तो एक बात को हूँ, मुझे ये पल हमेशा याद रहने वाला है मुझे भी मुझे लगता है इस नजारे ने यातरा को सफल कर दिया याम साफ हो गया, अब ये बारिश से भी बचा रहेगा नारियल पानी खाना तयार है और पानी भी ज़्यादा है, काफी अंधिरा हो गया मेरा मतलब आप इसे जंगल में देख नहीं पाएंगे पता नहीं वो लोग पाहड के उपर से इतने अंधिरे में जंगल से होते हुए यहां तक कैसे पहुचंगे ये रात में और भी ज्यादा डरावना है कैक्टिस, मुझे एक कांटा चुप गया लेकिन हम नहीं जानते थे कि रात के अंधिरे में काटों का लगना हमारी सबसे बड़ी परेशानी नहीं थी आगे जाकर हमारा रास्ता खत्म हो गया जो कि जंगल के बीच होनी की वज़ह से थोड़ा ज्यादा भयालग ये रास्ता कौन सा है इस तरफ जाना है या उस तरफ रुको मुझे तीन अलग अलग रास्ते दिख रहे हैं यह देखो यह एक यहां है और एक रास्ता यहां है यह भी है क्या तुम्हें यकीन है ये रास्ता सही है? जिमी, इस तरफ आओ! किस तरफ जा रहे है? अन्हें कहा था कि लिफ्ट की तरफ चलो! आओ पर साथ! तुम कितना शूर हो? मैं 10% शूर हो कि यहां से जाए है? तुम 90% शूर हो? ज़दी डिसाइड करो! यहां बहुत सा बगते हैं इस बारिश हो रही है! जाओ! बारिश हो रही है! क्योंना हम पहले चुनकर फिर रास्ता बदा दें? मुझे फर्ट नहीं पड़ता! ओ, दोस्तों यह बहुत बुरा है! यहां बहुत विसलन है! मुझे नहीं लगता कि हम इस रास्ते से आये थे! ओ, ओ, मैं मूग के बल गिर जाता! और हमें लग रहा था कि इस से बुरा कुछ नहीं हो सकता! बारिश की भी जंगल में खोड़ने के अलावा एक तीसरी मुसीबत भी थी जिससे हमें बचना था! तुम्हारे उपर दुनिया का सबसे खतरनाक पेड है! बारिश की बूंदे इस पर से जहर लाकर तुम्हारी स्किन जलाएगी! डेथ आपल सैब से जरा बच कर क्योंकि अभी बारिश हुई थी! अब हमें क्या करना चाहिए? जहर को अपने उपर गिरने मत दो! मैं 10,000% शौर हूँ कि यही वो एपल ट्री है! मतलब हम करीब हैं! हमने सही रास्ता चुना हो या ना हो, हम यह तो जानते थे कि हम कैम्प के बहुत करीब हैं! यह रेथ है! यहां रेथ है! शुक्रे है! हम पहुँच गे? कैम्प वहाँ पर है और हमारे पास शौन को डराने का एक मौका है! क्या हम उसका फाइदा उठाएंगे? हां, बिल्कुल! ठीक है! अरे पॉपर! ओ माइ गॉड तुमने मुझे डरा दिया! हम पांच गये! हम लोट आए! मैंने तुम्हारे लिए खाना और नारियल पाने रखाएंगे! ओ, थैंक यू सो मुझ! चीर्ज बॉइस! वाव स्वात कोकरनट जसा है! उस ट्रक के बाद हमने खाया, नहाया और खुद को सुखाते-सुखाते हमने थोड़ा वक्त निकालकर तारों को नहारा क्योंकि समंदर के बीचो बीच होने पर लगता है मानों आप किसी दूसरे ही ग्रहे पर हो! लेकिन रात में कुछ ऐसा होने वाला था जिसका हम सबको चैलेंज के शुरुवात से ही डर था तुम्हें मैं मैंसुस हुआ? क्या हमकी छट पर बहुत सारा पानी जमा है मुझे नहीं बता इसके नीचे रहना और सुरक्षित होगा या ली इस छट को बहतर बनानी की हमारी लाग कोशिशों के बावजूद बारिश का पानी इसके ऊपर जमा हो रहा था पता क्या इसके ऊपर इतना सारा पानी है तुम्हें क्या लगता है यह नीचे गिर सकता है और हाला कि हम सबको नीच्द की सक्ट जरूरती हमें उठकर इस मुसीबत का सामना करना पड़ा मैं इस बारिश की बज़ह से राध भर बहुत परेशान हुआ और दो घंटों की लगातार बारिश के बाद एक टूटा हुआ गैम और गेले बिस्तरों की बज़ह से मुझे नहीं लगता कि हमें से कोई भी आज राध सो पाएगा पर रात में इस तरह आप पर बारिश होना इन चालेंजेस का सबसे घटिया हैसा होता है मैं बहुत ठक गया हूँ उमीद है बुरा बग जल्दी खत्म हो जाएगा और हाला कि हमारी हालत बहुत रात थी हम बस बैटकर इंतजार ही कर सकते थे मैं जूट नहीं कहूँगा पिछली रात की बारिश बहुत भयानक थी मुझे नहीं लगता मुझे कभी इतनी ज़्यादा ठंड लगी है तुम आज क्या करना चाहते हो नोलन? पता नहीं मैं बस यहाँ लेटा रहूँगा मैं तो बस यहाँ से बाहर निकलना चाहता हूँ मैं जूट नहीं कहूँगा यह जगा बहुत बेकार है मैं बीमार हूँ और ठक भी चुका हूँ मुझे घर जाना है अब यह आइलेंड लगता है हमारी परिक्षा ले रहा है हमें लग रहा था जैसे यह कोई बुरा सपना है और छे दिनों की कड़ी महनत के बाद हमारी मेंटल हेल्थ को भी बुरी तरह असर करने लगा आप सिर्फ कैंट फूड खाकर धूप में इस तरह ज्यादा वक्त के लिए नहीं घूम सकते आपको बिलकुल भी अच्छा फील नहीं होता मुझे अजीब लग रहा है मेरा सर दुख रहा है और मैं ठक गया हूँ यह साफ है कि अगर हमें यह चैलेंज पूरा करना है तो हमें कुछ कठोर कदम उठाने पड़ेंगे मैं एक पीच कॉबलर ढून रहा हूँ तुम्हें एक पीच कॉबलर चाहिए मुझे मिल गया तो सबका मूर ठीक करने के लिए हमने कैंट कॉबलर के ब्रेक्फेस्ट के साथ शुरुवात की बढ़ी है अधा कि हम सिक्स्त डे कैसे सवाइद करने वाले हैं एक दूसरे के साथ मजे करके और मुझे एहसास होने लगा भले ही हम सभी ने बहुत कष्ट सहे हैं हमने दुन्या की सबसे भारी सीट क्यू चुनी ये पूरी यात्रा काफी मौज मस्ती और एडवेंचर से भरी रही हमने कर दिखाया ऐसे पर ढूनना बहुत मुश्किल होते हैं और जब मैं इस चुनौती को पीछे मुड़कर देखता हूँ तो हम शाद बुरे समय को उतना याद नहीं रखेंगे जितना हम अच्छे समय को याद करेंगे ये काफी कूल है और हमारी चुनौती का छटा दिन आखिरकार खत्म होने ही वाला था हम अपनी आखरी रात को एक बड़ी आग के साथ सेलिबरेट कर रहे हैं लेकिन यह हम सब को जला रही है हाँ मैं चला थी ये को ज्यादा ही बड़ी है कल जब हम सब जागेंगे तो चालेंज खत्म हो चुका होगा और जैसे ही साथ में दिन सूरज उगा कैंप को क्लीन करते वक्त हमारी दिमाग में बस एक ही चीज थी कि यहाँ से निकल कर वापस कभी भी नहीं आना है और जाने से पहले मैं थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों को ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया कहना चाहता हूँ इस तरह के वीडियो सिर्फ आपके कारण मुम्किन हो पाते हैं और मुझे आशा ही कि आपको भी मज़ा आया होगा देखने के लिए शुक्रिया